हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं। हमारा जो आज का वीडियो है बड़ा इंटरेस्टिंग वीडियो है और आपको डेफिनेटली अच्छा लगेगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिएगा। आइए तो आज का हमारा जो टॉपिक है that is trigonometric ratios of 45 degree. हमने ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा हुआ है कि Sin 45° जो होता है वो वन बाई अंडर रूट टू होता है, बट हमें ये याद करने के लिए ही कह दिया जाता है और हमें बताया नहीं जाता, समझाया नहीं जाता क्लास में कि ये Sin 45 कैसे आता है। आइए तो आज हमारा जो आज का टॉपिक है हम उसमें डिस्कस करेंगे कि Sin 45 वन बाई टू क्यों, वन बाई अंडर रूट टू क्यों होता है और cos 45 one by under root two क्यों होता है। आइए तो बात करते हैं आ, हमारा एक बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक। तो इसमें हमने सबसे पहले क्या करना है कि एक राइट एंगल ट्राइंगल लेना है। राइट एंगल ट्राइंगल में एक एंगल 90 डिग्री का है, जैसे कि हमें पता कि ये वाला एंगल 95 है, और एक एंगल हम कंसीडर कर रहे हैं 45 डिग्री। मान लो हमारे पास एक ट्राइंगल है ए बी सी, जिसमें हमारे पास एंगल बी जो है दैट इज 90 डिग्री, एंगल सी जो है दैट इज 45 डिग्री। एंगल सम प्रॉपर्टी से हमें पता है कि जो हमारा एंगल ए रहने वाला है वो भी हमारे पास 45 ही होएगा, तभी इन तीनों एंगल्स का जो सम है वो हमारे पास 180 आएगा। अब जैसे कि हमें क्लियर होगी यह बात, हमने एक एंगल सी 45 कंसीडर किया है तो हमारे पास ए भी 45 बन रहा है, तो ए और सी दोनों इक्वल हैं। जैसे कि हमें एक रूल पता है कि एक ट्राइंगल में अगर दो एंगल्स इक्वल हैं तो उनके जो ऑपोजिट साइड्स होती हैं, जैसे सी के ऑपोजिट ये ए बी है, ए के ऑपोजिट ये बी सी है, तो हमारे पास जो ए बी और बी सी जो है वो इक्वल रहेंगी। और इस क्वेश्चन में, इस एक्सप्लेनेशन में हम दोनों ही वैल्यूज ये ए के इक्वल ले रहे हैं। ठीक है, हमने मान लिया कि ए बी भी ए है, बी सी भी ए है। और जैसे कि हमें पता है कि जो एंगल बी 90 दिया हुआ है, इसकी ऑपोजिट वाली जो साइड होती है ये हाइपोटेनियस होती है, और बाय पाइथागोरस थ्योरम हम बात कर रहे हैं in triangle A B C angle B is 90 degree, और बाय पाइथागोरस थ्योरम जो हमारा हाइपोटेनियस है ए सी का जो स्क्वायर है that is equal to A B square plus B C square. दोनों जो बाकी की साइड्स हैं, sides containing the right angle, उनके जो स्क्वायर्स का सम है वो हाइपोटेनियस के स्क्वायर के बराबर आता है। तो ए बी हमारे पास ए है तो ये ए स्क्वायर हो गया, बी सी हमारे पास वो भी ए है, वो भी ए स्क्वायर हो गया, तो A square A square two A square हो गया, और जो ए सी की वैल्यू है that is under root two A square that is under root two A. तो मेरे पास ये ए सी की वैल्यू भी हमारे पास निकल के आ गई है। ए बी और बी सी को तो हमने ए ए कंसीडर किया ही था, और जो हाइपोटेनियस हमारे पास आया that is under root two A आया। और आप लोगों को पता है कि जो हम लिखते हैं, जैसे मान लो साइन 45, तो ये वाले 45 ये सी एंगल सी की मैं बात कर रहा हूँ। सी के लिए जो परपेंडिकुलर है, और पता है कि साइन की जो रेशियोज होती हैं वो परपेंडिकुलर टू द हाइपोटेनियस होती हैं। सी के लिए जो परपेंडिकुलर है दैट इज ए बी, और हाइपोटेनियस तो आपको पता ही है राइट एंगल ट्राइंगल में एक ही रहता है ए सी। तो perpendicular upon hypotenuse A B A है और A C under root two A है। ए से ए कैंसिल करके one by under root two आ गया। वैसे ही हम कॉस 45 की अगर बात कर लें, एंगल सी में ही कंसीडर कर रहे हैं हम, ठीक है, तो सी के लिए जो बेस है दैट इज बी सी, और हाइपोटेनियस तो आपको पता है ए सी ही है, A upon under root two A, A से A cancel one by under root two. वैसे ही हमारे पास टेन फोर्टी फाइव है, तो टेन फोर्टी फाइव हमें पता है परपेंडिकुलर टू द बेस होता है, A B to the B C, दोनों ही ए हैं, ए से ए कैंसिल होके ये वन आ जाएगा। तो आप लोगों को भी अब क्लियर है कि टेन फोर्टी फाइव वन होता है, cos forty five one by under root two, sine forty five one by under root two. जो कॉन्सेप्ट हमने यूज़ किया उससे भी यही रिजल्ट्स आ रहे हैं। अगर आपके पास साइन 45 वन है तो कॉसिकेंट 45 फिर उसका रेसिप्रोकल होता है under root two, secant forty five cos का reciprocal under root two, cot forty five tan का रेसिप्रोकल वन का रेसिप्रोकल वन। तो ऐसे हमने ये सारी वैल्यूज़ फाइंड आउट कर ली हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। Thank you.